नमस्कार, मैं कामेश्वर शर्मा, आप देख रहे हैं India News. इस समय हमारे बीच मौजूद है माकपा के नेता और पूर्व विधायक राकेश सिंघा जी। जानना चाहेंगे कि खासकर जो मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने बीते दिन बजट पेश किया है, देखा जाए तो मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू का ये दूसरा बजट है और लोकसभा चुनाव से ये पहला बजट है। किन किन वर्गों का विशेष रूप से ध्यान रखा गया है, खासकर अगर हम किसानों की बात करें? जी सर, आपका स्वागत है। जानना चाहेंगे खासकर जो बजट पेश किया, आपकी क्या प्रतिक्रिया है?
नमस्कार, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने मुझे आज आमंत्रित किया है। देखिए, पिछले कल जो हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री महोदय हैं, जिनके पास वित्तीय विभाग भी है, वित्तीय मंत्रालय है, उन्होंने बजट पेश किया और पिछले बजट पेश करने के बाद बहुत से कमेंट्स आए हैं, बहुत सी चर्चाएं हुई हैं और बहुत से लोगों ने अपना दृष्टिकोण इस बजट के बारे में पेश किया। विधायक दल के जो सत्ता पक्ष के विधायक हैं उन्होंने भी किया है, मंत्रियों ने किया है, जो विपक्ष के नेता हैं उन्होंने भी किया है। जयराम जी ने पैद अपना पक्ष रखा है और परमार साहब ने भारतीय जनता पार्टी के बिहाफ पर रखा है। मैं समझता हूँ जितने भी अभी तक उस पर कमेंट आए हैं वो बहुत अधूरे अधूरे क्यों हैं? बजट एक प्रश्न क्या है, पहले बुनियादी बात उसको समझना है। बजट है कि वित्तीय वर्ष के लिए पैसा कहां से आएगा और पैसा कहां जाएगा, that is a budget. Unfortunately, दुर्भाग्यपूर्ण ऐसे कमेंट्स आ रहे हैं जैसे लगता है कि किसी ने बजट नहीं समझा। और मैं समझता हूं कि पैसा कहां से आता है, we must be clear about that. पैसा आपको जब भी कोई बजट पेश किया जाता है, आपके सेंट्रल ग्रांट्स होते हैं, आपके रेवेन्यू आपको डिवॉल्व करता है या टैक्स डिवोल्यूशंस होते हैं, कुछ आप कर आप उठाएंगे, बोरोइंग्स के जरिए करेंगे, कुछ आप जनरेट रेवेन्यू करेंगे, तो इन माध्यम से आपको पैसा आता है, सरकार के पास पैसा आता है। आप कहां देना चाहेंगे वो बजट की दिशा हमेशा तय करता है। दुर्भाग्यपूर्ण, दुर्भाग्यपूर्ण 1990 के बाद देश के वित्त मंत्रालय ने और विभाग ने एक पैरामीटर तय किया है कि बजट क्या होगा। उससे बाहर कोई जाने की कोशिश करेगा तो उसके बहुत से जो पैसे केंद्र से आते कट जाते हैं। इसलिए जो भी इस बजट का खंडन कर रहा है उदाहरण के तौर पर भारतीय जनता पार्टी ने खंडन किया। जब वो खंडन कर रहे हैं तो वो उनको समझना है, वो सिर्फ इस बजट का खंडन नहीं कर रहे हैं, वो केंद्र बजट का भी खंडन कर रहे हैं, अपनी ही सरकार का खंडन कर रहे हैं। क्यों? इसलिए क्योंकि आप जान रहे हैं कि 1990 के बाद पूरी दिशा क्या है बजटों की, वो है गरीब से पैसा इकट्ठा करो और अमीर को वो पैसा दो। जिसका क्या मतलब है, जो डायरेक्शंस बजट की है वो है आपकी सप्लाई साइड बजट है। हम क्या चाहते हैं? हम चाहते हैं डिमांड साइड का बजट हो। जिसका क्या मतलब है? उसका मतलब है कि आप पैसा अमीर से इकट्ठा करो और उसको गरीब को दो। मैं समझता हूं कि इस सरकार ने वो जो पैरामीटर तय किया है वित्त विभाग ने या केंद्र सरकार ने या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने या 1990 के बाद जिसको हम कहते हैं नव उदारवाद, उसे इस सरकार ने डाइवोर्स करने की कोशिश की है, उसे हटने की कोशिश की है, लेकिन वो हटने नहीं देंगे। ये ख्याल करें, वो हटने नहीं देंगे। जब आप ओपीएस कर रहे हैं, ओपीएस का मतलब क्या है? ओपीएस का मतलब है इट इज डिमांड साइड, वो सप्लाई साइड नहीं है, वो डिमांड साइड है। तो आप क्या कोशिश कर रहे हैं? आप कोशिश कर रहे हैं कि अमीर से लेकर गरीब को, मेहनत कश को देने की कोशिश। जब आप तय करते हैं बजट में कि आप ये दूध का रेट आप जो गाय का है पैंतालीस रुपए है और जो भैंस का है पचपन रुपए उसको ले जाना, तो उसका क्या मतलब है कि आप himachal pradesh की भौगोलिक आर्थिक परिस्थिति और जो उसका कृषि प्रधान जो राज्य है, उस कृषि प्रधान राज्य में आप प्रयत्न कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं जनता की आय बढ़े। यू सी क्या है बेसिक बात? बेसिक बात है आज जो कमी है कि देश में जब तक आप जनता की आय को नहीं बढ़ाएंगे तो विकास संभव नहीं है। लेकिन वो जो 1990 के बाद जिसमें सप्लाई साइड था, उसमें था अडानी अंबानी की आय बढ़ाओ। जो डायरेक्ट टैक्स है, डायरेक्ट टैक्स जो पहले लगता था उसको खत्म करो, कॉर्पोरेट टैक्स को खत्म करो, वो जो वेल्थ टैक्स उसको खत्म करो और ज्यादा से ज्यादा कर जनता पे लगाओ, जीएसटी के जरिए लगाओ और माध्यम से वो लगाओ, बोझ जनता पर और फायदा किसका? पूंजीपति का फायदा। तो इसलिए ये मेन डायरेक्शन, मेन डायरेक्शन की बात कह रहा हूं। बहुत सी कमी है बजट में, मैं उन पर नहीं आ रहा हूं कि कहां का वो एक संभावना हो सकती थी कि जहां पर राहत अधिक दी जा सकती थी, लेकिन जो डीरेगुलेशन का दौर आया, जो 1990 में आया, डीरेगुलेशन का मतलब क्या है? खुला बाजार, खुला व्यापार, कि पूंजी तय करेगी, बाजार तय करेगी कि आपकी वो कीमत क्या होगी जो वस्तु बाजार में बिकेगा, जो किसान पैदा करता है। जब हम।